एक बार की बात है गौतम बुद्ध अपने शिश्यों के साथ एक गाव से दूर किसी बड़े नगर की तरफ जा रहे थे, गर्मी के दिन थे और रास्ता भी बहुत लंबा था, गौतम बुद्ध अपने शिश्यों सहित बहुत देर से चल रहे थे, जिस वज़े से उन्हें ब प्यास से सूख रहा था, ये बात बुद्ध जानते थे, बुद्ध ने अपने एक शिश्यों को कहा, आप इस बरगत की चाया से 20 कदम दूर जाकर बरगत की दो बार परिक्रमा करके वापिस आओ, शिश्यों वैसा ही करता है जैसा बुद्ध ने बताया, परिक्रमा के सुन महात्मा बुद्ध शिस्य से तुरंत बोले कि उसी दिशा में चले जाओ जरूर वहां से कुछ ही दूर पर एक तालाब अवश्य मिलेगा उस तालाब से सब के लिए पानी ले आओ शिस्य उसी दिशा में जब कुछ दूर जाता है तो वहां सच में एक तालाब होता है त तालाब के निकट जाकर जैसे ही तालाब से पानी भरने वाला होता है तभी शिस्य की नजर वहाँ दूर तालाब में कपड़े धो रही कुछ त्रियों पर जाती है ये देख शिस्य मन में सोचते है कि यह पानी तो गंदा हो गया है लेकिन जब शिस्य ध्यान से तालाब के प उपर आ जाती है जिस वजह से तालाब का बचा हुआ पानी भी गंदा हो जाता है ये देख शिस्य बिना पानी लिए क्रोध में महात्मा बुद्ध के पास वापिस चला जाता है शिस्य बड़े ही निराशा भाव से महात्मा बुद्ध को सब बात बताता है शिस्य की बाते धीरज रखो कुछ देर यही बैठो उचित समय आने तक सयम बनाए रखो सभी महात्मा बुद्ध की बात सुनकर शांत हो जाते हैं और वही बैठ जाते हैं कुछ समय बीच जाने के बाद महात्मा बुद्ध फिर से अपने शिस्य को उसी तालाब से पानी लाने के लिए कहते हैं शिस्य बिना कोई सवाल किये उसी तालाब से पानी लेने के लिए फिर से चला जाता है तालाब की हालत देख शिस्य को यकीन नहीं होता तालाब का पानी पूरी तरह से साफ होता है ये देख शिस्य बहुत खुश होता है और पानी भरकर महात्मा बुद्ध के पास जाता है सभी पानी पीकर अपनी प्यास बुझाते है लेकिन अभी भी सब के मन में ये एक सवाल था कि आखिर यह चमतकार हुआ कैसे तालाब का सारा पानी तो गंदा था उन्हें लगा कि जरूर ये बुद्ध की शक्ती है इम्में एक शिस्य ने ये सवाल महात्मा बुद्ध से पूछ ही लिया कि यह चमतकार आपने कैसे किया शिस्य का जवाब देते हुए महात्मा बुद्ध बोले कि यह कोई चमतकार नहीं यह आपके सब का फल है ये फल है आपके सब्र बनाए रखते हुए उचित समय के इंतजार का जितनी देर हम सब लोगों ने सब्र किया उतनी देर तक तालाब के पानी के उपर तैर रहे सभी गंदे तत्व और मिट्टी तालाब के पानी के नीचे बैट रहे थे फिर कुछ देर बाद शिस्य जब वहां तालाब के पास पहुचा तब तक सब दूसित कर नीचे बैट चुके थे जिस वजह से तालाब का पानी पहले की तरह साफ हो चुका था तथा तालाब साफ दिखाई दे रहा था यदि उस समय आप लोगों ने सब्र न किया होता धैर्य न रखा होता तो आप सब इतनी गर्मी में पानी की खोज में प्यासे रहकर शायद अब तक मृत्यू को प्राप्थ हो गए होते क्योंकि यहां से अगला कोई तालाब है या नही और होगा भी तो क्या उसका पानी साफ होगा या नही इन सब कारणों से आप कभी प्यास न बुझा पाते और प्यास से मर जाते फिर इतना बोलने के बाद महात्मा बुद्ध शिस्यों को एक सीख देते हुए कहते हैं कि जैसी स्थिती हम लोगों के समक्ष आ जाई है वैसी ही स्थिती और मुश्किल दोर जिंदगी के हर मोर पर आएंगे तब उस समय भी आपको ऐसे ही सयम बनाए रखना होगा और अपने विवेक से काम लेते हुए ही आपको एक उचित फैसले के साथ सही नतीजे पर पहुँचना होगा हर मुश्किल दोर में सब रखते हुए ऐसे ही शान्त मन से ही कोई फैसला लेना चाहिए जिसका नतीजा आपके और दूसरों के लिए अच्छा हो क्योंकि ऐसी स्थितियों में लोग अक्सर गुस्से में आकर अपना सब खो देते हैं और गुस्से तथा जल्दबाजी में गलत काम और फैसला कर बैठते हैं जिसका बुरा परिणाम उनको भविस्य में देखने को मिलता है जिसमें खुद का नुकसान अधिक होता है कुछ परिस्थितिया जीवन में ऐसी होती है जहां हमें सब बनाए रखते हुए उचित समय का इंतजार करना होता है लेकिन लोग अक्सर यहीं पर अपना सब खो देते हैं और उचित समय आने का इंतजार नहीं करते जिस वज़े से उनको आगे चलकर दुख और मुश्किलों का सामना करना पड़ता है